Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे समर सीजन के ऊपर, यानी कि गर्मियां जैसे ही आती हैं तो जो ज़रूरतें हैं, जो डिमांड्स हैं, वो उसी सेगमेंट में जाने लग जाती हैं। अब यहाँ पे रेफ्रिजरेशन गैसेस की बात करते हैं, यानी कि ठंडक पहुंचाने वाली गैस है। इनका यूज कहाँ होता है जरा सोचिए। इनका यूज एसी में, फ्रिजेस में आप देखते होंगे, आपको ज़रूरत भी शायद पड़ी होगी कई बार अपने एसी की गैसेस को रिफिल करवाने के लिए। जब आप सर्विस करते हो और एसी चालू करने का स्टार्ट करते हो सीजन स्टार्ट होते टाइम, तो आपको पता लगता है तो गैस तो भाई चली जा चुकी है, गैस तो लीक हो चुकी है। तो फिर वो ये रेफ्रिजरेशन गैसेस, या फिर आप एसी बाई करते हो, या फिर मैं कहूँगा आप फ्रिज बाई करते हो, और जो भी कूलिंग सिस्टम है, तो यहाँ पे ये रेफ्रिजरेशन गैसेस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। और अगर आप देखो, देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टॉक जो लोग मार्केट में बहुत लंबे टाइम से हैं और समझते हैं इस तरीके की वैल्यू चेन्स को, तो वो रेफ्रिजरेशन गैसेस का नाम लेते ही स्टॉक का नाम बता देंगे, क्योंकि एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टॉक है जो इस कंपनी है जो इस सेगमेंट में काम कर रही है, तो नाम जरूर बता देंगे। जरा सोचिए और कमेंट के थ्रू बताइए नाम। आगे हम तो डिस्कस कर ही रहे हैं, तो जरा थोड़ा सा वेट करके जरा एक कमेंट कीजिए, बताइए किस स्टॉक की बात हो रही होगी। तो चलिए डिटेल में समझते हैं स्टॉक को। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पे क्लिक करके। तो जी हाँ, जब आपको इस तरीके से रेवेन्यू ग्रोथ देखने को मिले, देख रहे हो इस पार्ट को, आपको कह रहे हो वाह क्या ग्रोथ है। जब भी आपको इस तरीके से रेवेन्यू ग्रोथ और मैं कहूंगा प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ 400 करोड़ 1600 करोड़, देखिए कंसिस्टेंटली बढ़ते जा रहे हैं। देखिए यहाँ पे थोड़ा था फॉल, और उसके बाद आप देखिए लगातार कोई कमी नहीं है गैसेस को, और प्रॉफिटेबिलिटी भी आप देखिए, जब ये प्रॉफिटेबिलिटी रेवेन्यू ग्रोथ इस तरीके का है तो आप कहोगे वाह क्या स्टॉक है। जी हाँ, बात हो रही है नवीन फ्लोरीन इंटरनेशनल लिमिटेड की। नवीन फ्लोरीन को अगर आप देखो तो प्रॉफिट ग्रोथ, रेवेन्यू ग्रोथ तो बहुत ही बढ़िया है, लेकिन धीरे धीरे मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़ता हुआ 21,000 करोड़ के पार जा चुका है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट। नवीन फ्लोरीन यानी कि रेफ्रिजरेशन गैसेस और स्पेशलिटी केमिकल की दुनिया का प्लेयर है, तो वापस ही मैं कहूंगा बहुत इंपॉर्टेंट स्टॉक, हिट लिस्ट वाला शेयर। क्यों? क्योंकि स्पेशलिटी केमिकल की दुनिया का शेयर है, बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि यहां से निकलती है मल्टी बैगर, ये मल्टी बैगर की खान कहलाया जाता है ये सेक्टर। तो चलिए बात करते हैं स्टॉक को आपके सामने लाने का मकसद। इसका मंथली चार्ट आप देखिए, ये स्टॉक का जो लेवल है 2013 में आप देखिए क्या कैंडल बनी थी, वाह, मंथली पे ऐसे कैंडल देखने को मिल जाए ना, मजे आ जाए। फॉल के बाद ऐसी इंडिसीजन वाली कैंडल तो कोई भी कहेगा बाई करेंगे। और उसके बाद देखिए रैली, ये लेवल थर्टी सेवन, ये लेवल पहला जो पीक का 860, आपको कि भाई क्या रैली थी, फिर करेक्शन थोड़ा सा बढ़िया रैली। और ये ऐसा नहीं कि गिरावट के टाइम जो अभी कोविड की वाली करेक्शन थी, कोविड वाली करेक्शन ये है, देखिए कोई फर्क नहीं पड़ा इसे, देखिए सीधे 860 4800। अभी क्या है, फिर से उसी तरीके की करेक्शन, और क्या अगली रैली भाई समर आते ही ये स्टॉक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और आपको क्या, ये तो बहुत ही अच्छी बात है, समर्स में इनकी डिमांड बढ़ जाती है, बहुत इंपॉर्टेंट। तो चलिए ये मंथली चार्ट था और स्टॉक आपके सामने क्यों आया उसको समझेंगे। और देखिए हमेशा आसमानों पे ही रहता है ये स्टॉक। देखिए अब देखते हैं वीकली चार्ट को। वीकली चार्ट पे आप देख रहे हो जो पिछला, यहाँ पे देखिए वीकली चार्ट में इसकी 200 एसएमई की बिल्कुल सपोर्ट लिया, करेक्शन जो पॉजिटिव स्टॉक्स होते हैं वो इसी तरीके के वीकली पे पॉजिटिव साइकिल में ही रहते हैं। लेकिन हाँ डेली की साइकिल्स बदली, इन बिटवीन डेली की साइकिल देखिए अप डाउन यहाँ पे हुई, वापस जब स्टार्ट हुई फुल फ्लैश वे में 600 के लेवल से बढ़िया रैली, देखिए बार बार यहाँ पे सपोर्ट लेके 200 एसएमए के इर्द गिर्द और वापस चला जाता है। लेकिन ये स्टॉक आपके सामने अभी क्यों आया है उसके कारण को समझेंगे, क्योंकि ये स्टॉक अगर आप देखो ये 4800 का लेवल है, ये स्टॉक का ये बॉटम है, ये 3800 3700 का लेवल है। देख रहे हो इस पार्ट को अगर आप देखोगे ये अच्छी खासी करेक्शन है, अच्छी खासी करेक्शन मतलब आपको क्या ये तो 1000 पॉइंट्स की ऐसे स्टॉक्स के लिए अच्छी खासी करेक्शन है। और अब ये पॉइंट को आप देखिए, देख रहे हो इस पार्ट को, ये जबरदस्त लोअर हाई की सीरीज बनाता हुआ नीचे गिरा। और अब जो ये ट्रेंड लाइन को अगर आप देखोगे, ये जो ट्रेंड लाइन है उसको आप देख रहे हो तो आप कहोगे यार ये जो रेंज बन रही थी, एक चैनल बन रहा था फॉल का, चैनल टूटा, बहुत ही बढ़िया बात, लेकिन चैनल टूटने के साथ पुल बैक आया और अब वापसी की तैयारी। अगर आप देखोगे, देखिए जैसे 200 एसएमए के ऊपर जा चुका है डेली में, जैसे हमने आपको कल ही एक वीडियो कहा था कि पॉजिटिव साइकिल, बुलिश साइकिल को समझिए जो स्टार्ट हो रही है, तो अगर हम आवरली पे जाएं तो क्या बुलिश साइकिल देखिए ऑलरेडी जो बेरिश साइकिल चल रही थी बहुत टाइम से वो बुलिश साइकिल में कन्वर्ट होती हुई नवीन फ्लोरीन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट। तो इनिशियल टारगेट तो एज यूजुअल यही रहता है, क्योंकि ये एक मल्टी बैगर स्टॉक है और हमेशा ध्यान देना जहां से बड़े वॉल्यूम्स बनते हैं। अगर आप देखो पिछली बार जो आवरली की साइकिल थी वो ऑलमोस्ट 3700 से बढ़िया रैली इसने दी थी। देखिए तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक बढ़िया मैं कहूँगा मूव, एक इम्बैलेंस क्रिएट हुआ था और प्राइस ने इसी के पास, अगर आप प्राइस को रेंज को अगर यहाँ पे लेके जाओगे तो प्राइस ने यही इम्बैलेंस जहां पे क्रिएट हुआ, जहां से प्राइस बहुत जबरदस्त तरीके से रैली किया, प्राइस ने फिर से वहीं आने की कोशिश करी। तो ये क्या है, एक डिमांड जोन क्रिएट हो जाता है। तो पिछली साइकिल यहां से स्टार्ट हुई थी। अब उसी तरीके की साइकिल को आप देख सकते हो, बहुत बढ़िया तरीके की बियरिश साइकिल खत्म करके अब उसी तरीके की साइकिल फिर से स्टार्ट होती हुई देखने को मिल रही है। तो नवीन फ्लोरीन क्यों इंपॉर्टेंट है वो तो आपने देखा, क्योंकि एक एक क्वालिटी स्टॉक है, एक वैल्यू स्टॉक है। फ्लोरीन गैस बहुत इंपॉर्टेंट है किस चीज के लिए? Refrigeration गैस। अगर आपने थोड़ा बहुत केमिस्ट्री पढ़ी होगी, थोड़ा आइडिया होगा आपको इस सेगमेंट में, तो मैं कहूंगा फ्लोरीन गैस के बारे में आप जानते होंगे। देखिए कितना इंपॉर्टेंट है फ्लोरीन गैस रेफ्रिजरेशन की जब भी बात आती है तो। और साइकिल्स उसी तरीके से जैसे रेफ्रिजरेशन में फ्लोरीन गैस इंपॉर्टेंट है और प्राइस सेक्शन में हमारी प्राइस साइकिल इंपॉर्टेंट है। आप देख रहे हो पिछली बार क्या हुआ, अगर मैं यहाँ पे क्लीन करता हूँ इसको और फिर से आप देखना लास्ट टाइम की जो एक बढ़िया बेहतरीन साइकिल जो चली थी, आप देखिए बहुत ही देख रहे हो आप इक्वल हाइज और उसके बाद फॉल और उसके बाद पॉजिटिव साइकिल और बढ़िया रैली। उसी तरीके से देखिए बिल्कुल fall, trend line break, pull back, और आप देख सकते हो पूरा चैनल देखिए, चैनल ब्रेक और उसके बाद पुल बैक और एक बढ़िया बेहतरीन साइकिल स्टार्ट होती हुई देखने को मिल रही है। डीप स्टॉप लॉस अवेलेबल है, तो ये डीप स्टॉप लॉस अवेलेबल है, लेकिन रिस्क मैनेजमेंट हमेशा की है। क्यों रिस्क मैनेजमेंट की है? क्योंकि ये आपके बड़े लॉसेस को बचाएगा और आपको लंबी दूरी तक और लंबे टाइम तक मार्केट में बनाए रखेगा, क्योंकि आपकी कैपिटल को बचाना आपकी प्राथमिकता रहनी चाहिए, आपकी प्रायोरिटी रहनी चाहिए कैपिटल को बचाना। तो कैपिटल बची रहेगी तभी तो आप आगे देखोगे। जैसे यहाँ पे अगर आप इस प्राइस साइकिल को देख रहे हो, आपका डीप स्टॉप लॉस आपको पता है और इमीडिएट स्टॉप लॉस आपको पता है। इसी तरीके से आप इसको और इंप्रोवाइज कर सकते हो, देख रहे हो साइकिल में। उसी तरीके से डीप स्टॉप लॉस आपको पता है और इंप्रोवाइज स्टॉप लॉस आपको पता है, ठीक है। तो ये छोटी छोटी चीजें जरूर है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। तो नवीन फ्लोरीन के बारे में हमने बात करी आज, किसके बारे में बात करी? नवीन फ्लोरीन के बारे में। अगर आपको स्टॉक का नाम नहीं मिले, टॉप लेफ्ट कॉर्नर, और वैसे हम आपको बताते हैं, अगर आप ध्यान से सुनोगे तो नवीन फ्लोरीन, फ्लोरीन गैस का टॉप का स्टॉक। वाइंड अप करता हूं वीडियो को और उम्मीद करता हूं समझ में जरूर आएगा। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए और प्राइस साइकिल की अंडरस्टैंडिंग देखिए प्रैक्टिस के लिए आपको काम ऑलरेडी दिया गया है कि भाई रेगुलर बेसिस पे आपको स्टॉक्स देखने हैं, उनका चार टाइम फ्रेम तो कम से कम देखना ही है, समझना ही है। और अगर आपके पास ये चीज़ें नहीं है, यानी कि जीरोधा का काइट प्लेटफॉर्म नहीं है जिसमें हम ट्रेडिंग व्यू वाली चीज़ें देखते हैं और वो भी बिल्कुल मुफ्त में, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके आपके को लिंक दिया हो, वहाँ से अकाउंट ओपन कर सकते हो और आप इसका यूज कर सकते हो trading view on Zerodha Kite. And thank you, thank you for watching the video.